साथियों, भारत का वैक्सिनेर्शन अभ्यान सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास का सबसे जीवन उदाहरन है. कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशंकाय व्यक्त की जा रही थी कि भारत जैसे लोक्तंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा. भारत के लिए, भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था कि इतना संयम, इतना अनुशातन, यहां कैसे चलेगा? लेकिन हमारे लिए लोक्तंत्र का मतलब है सबका साथ, सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्षिन, मुक्त वैक्षिन का अभ्यान शुरु किया. गरीब, अमीर, गाव, शहर, दूर, सुदूर, देश का एह की मंत्र रहा कि अगर बिमारी भेदभाव नहीं करती, तो वैक्षिन में भी भेदभाव नहीं हो सकता. इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि वैक्षिनेशन अभ्यान पर वी आईपी कल्चर हावी नहों, कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो, कितना ही धनी क्यों न रहा हो, उसे वैक्षिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी. साथियों, हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था, कि हाँ जादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं. दुनिया के कई बड़े विक्षित देशों में, आज भी वैक्षिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है. लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्षिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है. साथियों, किसी अभियान में, जब सबका प्रयास जुड़ जाता है, तो परणाम अदभूती ही होते हैं. हमने महामारी के ख़लाप देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत वराया. कि फॉर्स्ट लाइन अफ डिफेंस बनाया, देश ने अपनी एक जुड़ता को उरजा देने के लिए ताली फाली बजाई, दीए जलाए, तब कुछ लोगों ने कहा था, कि क्या इससे बिमारी भाग जाएगी? लेकिन हम सभी को उसमें देश की एकता दिखी, सामोहिक शक्ति का जागरण दिखा, इसी ताकत ने कोवीड वैक्सिनेशन में आज देश को इतने कम समय में सो करोड तक पहुँचाया है. कितनी ही बार हमारे देश ने एक दिन में एक करोड टीका करन का अंकड़ा पार किया है. ये बहुत बड़ा सामर्त है, प्रबंद काउशल है, टेकनलोजी का बहतरी निस्तमान है, जो आज बड़े बड़े देशों के पास भी नहीं है.